फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Laxmi Babita kitchen में। सबसे पहले आपको दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही सॉफ्ट मुँह में घुल जाने वाली मिठाई की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम बेसिक घर के सामानों से, जो किचन में हमारे में हमेशा अवेलेबल होते हैं, उसी सामानों से ये मिठाई बना के हम तैयार करेंगे। हमने ये लिया है एक बड़ा नारियल, मैंने इसको छील लूँगी। इसका जो काला काला पार्ट है इसको हम सारे को निकाल लेंगे, क्योंकि मिठाई का कलर हमारी का ख़राब हो जाएगा। वैसे तो इससे भी बना सकते हैं, लेकिन मिठाई वाइट नहीं बनेगी, इसलिए ये सारे नारियल को मैं छील के एक मिक्सर जार में इसको हम छोटे-छोटे टुकड़े करके पीस लेंगे। इसी तरीके से सारे नारियल को मैं छील लूँगी। अब छील के इसको मैंने अच्छी तरह साफ़ दो बार धो लिया था, धो के छोटे-छोटे टुकड़े काट लिए हैं और एक मिक्सी जार में हम इसे पीस लेंगे। अगर बड़ा है तो आप एक बार में ही पीस सकते हैं, अगर छोटा है तो दो बार में पीस लीजिए। इसका एक बारीक सा पाउडर बन के तैयार हो जाएगा। फ्रेश नारियल से बहुत ही अच्छी सॉफ्ट बर्फ़ी हमारी बन के तैयार होगी। ये देखिए इस तरीके से ये पिस चुका है, एकदम इसका फाइन पेस्ट बन गया है। अब इसे मैं एक कटोरी या कप कोई भी सेट कर लें आप, उसी से हम सारी मिठाई को बनाएंगे, जिससे हमें सारी चीज़ों को मेजरमेंट करने में आसानी रहेगी। ये मैंने दो कटोरी ये नारियल का वो लिया है, पेस्ट लिया है। और अब ले लेंगे एक मोटे तले की कढ़ाई। कढ़ाई मोटे तले की लेनी है और इसमें डालेंगे हम दो चम्मच देसी घी। इससे हमारी मिठाई में टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इससे जो हमने ये नारियल पीसा है, कच्चा नारियल, इसमें इसको डाल के भून लेंगे। इसे हमें एक मिनट तक भूनना है, इसका कलर चेंज नहीं करना है, जिससे जो हमारा ये नारियल में मॉइस्चर है वो भी ख़त्म हो जाए और एक मतलब सूखा सा पाउडर सा बन जाए इसका। इसको अच्छी तरह ऐसे ही लो टू मीडियम पर हम भून लेंगे, जो इसका मॉइस्चर है सारा ख़त्म हो जाएगा। इसी तरीके से इसे चलाते हुए हमने भून लिया है। अब देखिए इसका धीरे धीरे सारा मॉइस्चर ख़त्म हो गया है। ये एक कटोरी और डाल दिया है मैंने। ये टोटल दो कटोरी नारियल मैंने इसमें डाला है और दोनों कटोरी नारियल को मैं अच्छी तरह से भून लूँगी। कलर चेंज इसका बिल्कुल भी नहीं करेंगे, वैसे ऐसे ही इसको बस इसका मॉइस्चर ख़त्म करना है हमें। अब ये देखिए ये हमारा ये नारियल भुन चुका है, एकदम सूखा सूखा दिखाई दे रहा है। अभी इसी स्टेज पे मैं डालूँगी उसी कटोरी से दो कटोरी भर के दूध। ये फुल क्रीम दूध लिया है मैंने, आप चाहें तो इसकी जगह मलाई का भी यूज कर सकते हैं।
और अब इसको भी डाल के हम हाई फ्लेम पे इसको भून लेंगे। और इसका हमें एक अच्छा सा मावा बन, मावा सा बन जाएगा और बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहें तो इसमें मावा डाल सकते हैं दूध की जगह। अब इसको इसको ज़्यादा भूनने में टाइम नहीं लगेगा, एक दो मिनट में ये भून के तैयार हो जाएगा। और देखिए का ये दूध भी काफ़ी इसके साथ दूध को सोख लिया है नारियल ने। अब इसमें डालेंगे उसी कटोरी से एक कटोरी चीनी, दो कटोरी नारियल था, एक कटोरी हम चीनी डालेंगे। अब इसको भी इसी के साथ हाई फ्लेम पे भून लेंगे। बहुत जल्दी ये बर्फ़ी बनके तैयार हो जाती है और टेस्ट में तो बहुत ही अच्छी होती है। अब इसको भी हाई फ्लेम पे हमें भूनना है क्योंकि चीनी भी पानी छोड़ेगी तो इसको भी ऐसे। अब ये पौना कटोरी लिया है मैंने मिल्क पाउडर, इससे बहुत अच्छा क्रीमी सा टेस्ट आएगा मिठाई में, बिल्कुल मावे के जैसी लगेगी। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप इसमें पचास ग्राम या सौ ग्राम के करीब खोबा का भी यूज़ कर सकते हैं, खोबा डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसमें डाल दिया है मैंने ये फ्रेश इलायची पाउडर कूट कर, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसको सारी चीज़ों को मिला लेंगे। ये दस पंद्रह मिनट में ये हमारी मिठाई बन के तैयार हो गई है। और ये मैंने एक थाली को थोड़ा सा देसी घी डाल के, थाली ट्रे जो भी आपके पास हो, ग्रीस कर लिया है। अब ये जो सारा मिक्सचर है इसको इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसे थोड़ा सा ठंडा होने पर ही हम करेंगे, जब हल्का गुनगुना हो तभी डालें प्लेट में, इससे हमारी बर्फ़ी अच्छी जमेगी। अब ये सारे मिक्सचर को मैं थाली में डाल लूँगी। अब ये ठंडा थोड़ा गुनगुना है, ज़्यादा गर्म नहीं है। ये देखिए, अब आप इसको किसी भी शेप में, मैंने स्क्वायर शेप में इसको सेट कर दिया है अच्छी तरह से। अब इसको रूम टेम्परेचर पर बाहर ही आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें। आधे घंटे बाद हम इसके पीस काटेंगे। ये मैंने पिस्ते की कतरन से इसको डेकोरेट कर दिया। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो करें, नहीं तो ऐसे ही रहने दें। ऐसे भी ये बर्फ़ी बहुत अच्छी लगती है। अब इसको अच्छे पीस कट करने के लिए मैंने ये पिज़्ज़ा कटर का इस्तेमाल किया है, जिससे हमारे पीस एकदम स्मूथ कट के तैयार हों, बिल्कुल उनकी शेप ख़राब ना हो। आप किसी भी शेप में काट सकते हैं। मैंने जैसे बर्फ़ी होती है उस शेप में इनको काटा है। अभी इस, इन पीसों को हम नहीं निकालेंगे, इसे 20 मिनट के लिए डीप फ्रीजर में और रख दें, जिससे हमारी मिठाई अच्छी तरह सेट हो जाएगी। उसके बाद हम ये पीस निकालेंगे मिठाई के, इससे हमारे पीस इजीली निकल आएंगे।
अब ये देखिए, ये हमारे पीस एकदम तैयार हो गए हैं। ये देखिए, मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ, एकदम बढ़िया पीस निकल के आए हैं, एकदम सॉफ्ट। अब हम कर लेते हैं प्लेटिंग। तो कैसी लगी आपको ये मिठाई की रेसिपी? बनाना बहुत आसान है, तो आप ये मिठाई एक बार ज़रूर बनाइए और मुझे बताइए कमेंट करके कि आपकी मिठाई भी कैसी बनी।